बच्चों, आप सभी कैसे हो? आप सभी बच्चों को तीज की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएँ। आपके जीवन में सावन की तरह हरा भरा रहे और हमारे मैथ का सिलेबस भी आपके जीवन में हरा भरा रहे। जब भी आप पढ़ो तो आप मैथ के हर कंसेप्ट से वाकिफ हो। ये सावन का जो मौसम है उसी तरह आपके मतलब छोटी छोटी बातों से बड़े बड़े फूल बनते रहें। तो बढ़ते हैं हमारे कोर्स की तरफ। कोर्स स्टार्ट था क्लास प्लस टू का, chapter9th lecture8th, और हम आ रही एक्सरसाइज बेटा 9.2, उसके 8 से आगे के क्वेश्चन आज के हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके YouTube channel math by Anoop Sihag में। और आज बेटा ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे शेयर करें, जो हमारा पीछे वाला सिलेबस है उससे भी जुड़ सकते हैं। और जो बच्चा हमारे पास आज चैनल पर पहली बार आया है वो चैनल को सब्सक्राइब करे, बेल आइकन को ऑन करे, जैसे हम वीडियो नेक्स्ट वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन उसके पास पहुंच जाए। देखिए बेटा, हमारे पास कुछ क्वेश्चन है, e की पावर टू एक्स, ई की two x minus two, exponential के स्पेशल क्वेश्चन आ गए अब, ठीक है। 8 तक के हमारे क्वेश्चन हो गए थे, आज के लेक्चर में भी हमारे 3 या 4 क्वेश्चन उनके कुछ पार्ट उठाए हैं। E की पावर टू एक्स, ई की power two x minus two, जब भी एक्सपोनेंशियल टर्म होगी बेटा, जब भी कोई एक्सपोनेंशियल टर्म होगी, e की two x minus two d x integration, ठीक है। एक्सपोनेंशियल टर्म डिवाइड में है, डिनोमिनेटर में है और न्यूमरेटर में भी है। तो ये बात समझ लेना बेटा, अकेली एक्सपोनेंशियल है, सेम पावर होगी, क्वेश्चन वाला सेम पावर देगा, एक्स एक्स देगा, x by two x by two देगा, कुछ भी दे, हमेशा डिनोमिनेटर को पुट किया जाएगा, क्योंकि पुट करने के बाद जब हम उसका डेरिवेटिव करेंगे तो e की x का डेरिवेटिव बेटा e की x ही आएगा, तो इसलिए, और ऊपर e की x होगा वो डेरिवेटिव वाले हिस्से में चला जाएगा। जैसे e की पावर टू एक्स माइनस two को मैं t put कर देता हूं और इसका डेरिवेटिव देखिए बेटा, e की पावर टू एक्स इंटू में टू और माइनस टू का क्या हो जाएगा जीरो, t का dt, e की two x d x d t by two, e की टू एक्स डी एक्स क्या हो जाएगा d t by two, e की टू एक्स डी एक्स देखिए बेटा क्या होगा डी टी बाय टू इसकी जगह तो, और ये सारा क्या बन जाएगा बेटा t, one by t, integration one by t का लॉग ऑफ टी, और टी की वैल्यू वापस पुट कर देंगे, टी की वैल्यू क्या है e की power two x minus two और प्लस में क्या हो जाएगा सी। एक तो कंसेप्ट बेटा ये है।
न्यूमरेटर में ओनली ई की एक्स है तो डायरेक्ट डिनोमिनेटर को पुट कर देना, कांस्टेंट हो अपने आप वो जीरो हो जाता है। एक क्वेश्चन ऐसा है बेटा, ई की पावर टू एक्स, ई की power two x plus one, e की power two x minus one integration. इसमें एक्सपोनेंशियल और कांस्टेंट है, लेकिन इसमें एक प्लस वन ऐड हो गया बेटा एक्स्ट्रा। तो देखो ई की टू एक्स के नाम का तो ई की टू एक्स आ जाएगा, वन के नाम का तो जीरो होता, लेकिन इस बार क्या है बेटा, वो वन है। अगर क्वेश्चन में दोनों के पास कांस्टेंट टर्म है और ऐसा होगा हमेशा, यहां प्लस है तो ऊपर माइनस हो जाएगा और ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा। इस बात का भी बारे में समझाऊंगा क्यों प्लस का माइनस होगा। क्वेश्चन स्पेशल है ये, इस तरह के क्वेश्चन ही चलेंगे एक्सपोनेंशियल के। ऊपर एक्सपोनेंशियल अकेली divide by exponential plus constant, ऊपर exponential plus constant, exponential minus constant. यहां प्लस आ गया तो बेटा वहां पर माइनस आएगा, सेम पावर होगी। ऐसे क्वेश्चन के लिए हम क्या करेंगे, ई की एक्स इसकी हाफ पावर करेंगे, इसको हाफ करेंगे, टू का हाफ करेंगे एक्स। हम e की पावर x से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को डिवाइड करेंगे e की x से, e की two x minus one by e की x। तो देखिए क्या होगा, इससे ये कैंसिल हुआ e की पावर x प्लस में e की पावर माइनस के x, इससे डिवाइड हुआ बेटा e की पावर x और इससे ये गया e की power minus x d x. ठीक है, आइए बात समझ में। जब भी एक्सपोनेंशियल के पास प्लस कांस्टेंट है और नीचे वाले में माइनस है, कांस्टेंट सेम मिलेगा आपको हमेशा बेटा, हाफ पावर से डिवाइड करेंगे। ऐसा करने से क्या होगा, डिनोमिनेटर को पुट करना, e की x का डेरिवेटिव e की x और e की पावर माइनस एक्स का बेटा e की पावर माइनस एक्स और पावर में कम करेंगे माइनस वन का प्लस का वन हो जाएगा। क्या कह रहा हूं मैं, देखिए पुट करने के बाद आपको ये बातें समझ में आएगी। e की पावर x, e की पावर माइनस एक्स को मैं t पुट कर देता हूँ, e की पावर x का e की पावर x, e की पावर माइनस एक्स पावर का minus one d x d t, minus minus क्या हो जाएगा प्लस e की पावर x, e की power minus x d x d t. ठीक है, तो हमारे पास ये टर्म क्या आ जाएगी, ऊपर वाली टर्म डी टी के इक्वल आ जाएगी। ठीक है, और ये वाली किसके इक्वल आ जाएगी बेटा, टी के, और वन बाई टी का लॉग ऑफ टी, और टी की वैल्यू क्या है बेटा, लॉग ऑफ ई की पावर एक्स प्लस ई की power minus x plus c. ठीक है, एक दो, दो ही क्वेश्चन होते हैं। तीसरा क्वेश्चन रोटेट करने के लिए आपको देगा। तीसरा क्वेश्चन ऐसे आएगा बेटा, वन बाई ई की पावर एक्स माइनस वन हो सकता है, वन बाई ई की power two x minus one हो सकता है, प्लस वन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। कैसे कैसे बताए, एक्स इंपॉर्टेंट है बेटा, exponential exponential minus constant direct put करेंगे, हमेशा पुट डिनोमिनेटर को ही करेंगे। पुट करने के बाद क्योंकि ई की एक्स आना चाहिए, इसके पास तो डायरेक्ट था, इसके पास कांस्टेंट था, इसने देखा ये कांस्टेंट तो आएगा नहीं, उसकी जगह भी ई की एक्स ले आए, तो हम हाफ पावर करके दोनों को डिवाइड कर देंगे। एक क्वेश्चन ऐसा वन बाई ई की पावर एक्स माइनस वन, ये वो मैंने यहाँ पर नहीं लिखा, एक्सरसाइज में है। तो ई की पावर एक्स हमेशा ये ध्यान रख लेना, जब भी एक्सपोनेंशियल टर्म आएगी बेटा डिनोमिनेटर को ही हमें क्या करना पड़ेगा, पुट करना पड़ेगा। अकेली डिनो अकेले एक्सपोनेंशियल टर्म का तो इंटीग्रेशन हो जाता अगर किसी के डिवाइड में है, डिवाइड के नाम का इंटीग्रेशन में कोई मैटर ही नहीं है, उसको ख़त्म करने के लिए हम डायरेक्ट किस कंसेप्ट पे जाते हैं, पुटिंग के कंसेप्ट के ऊपर जाते हैं। वहीं से इस बीमारी का धीरे धीरे समाधान होता जाता है। अब ऐसे क्वेश्चन में क्या करेंगे, वन बाई की पावर एक्स माइनस वन, ऐसे क्वेश्चन में बेटा आपने क्या करना, दोनों को ही जितनी ये पावर है उतने से ही डिवाइड कर देना। अब बोलोगे ऐसा क्यों, देखिए ये बात आपको समझ में आएगी। ई की एक्स से जब मैं डिवाइड करूंगा तो बेटा ऊपर ई की पावर माइनस एक्स हो गया, इसको डिवाइड करूंगा वन हो गया, और ये ई की पावर क्या हो गया, माइनस एक्स। आगे ना इसी वाले गुण इसमें भी, उस क्वेश्चन में भी इस जैसे गुण आ जाएंगे। क्वेश्चन दो ही है, exponential divide by exponential plus constant या माइनस कांस्टेंट, दूसरा exponential plus constant, exponential minus constant, दो ही क्वेश्चन बनते हैं। परिवर्ती बदलता रहता है क्वेश्चन की और पजल करता रहता है, लेकिन हमें ध्यान रखना है अगर नहीं है तो ऊपर एक्सपोनेंशियल लेके आनी है, कैसे लेके आए, ई की एक्स से डिवाइड कर देंगे। ठीक है बेटा, तो हमारे पास क्वेश्चन नंबर जो नाइन्थ है एलिमेंट के अकॉर्डिंग वो आपके इन सभी पार्टों के साथ कंप्लीट हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े बेटा। अब तक हमने इंटीग्रेशन में साइन का, कोस का, इस तरह के मैंने बताया था, आपने इंटीग्रेशन याद रखने हैं। और मैं एक जिस तरह 9.3 होने के बाद एक लेक्चर और बनाऊंगा बेटा एक्स्ट्रा, जिसमें अभी तक के जो इंटीग्रेशन पढ़े हमने उन सब के फार्मूले, ठीक है भाई, किस किस का क्या क्या होता है, क्या क्या बातें सोचनी है। थोड़ा सा आप इकट्ठे अगर कोई सोचे भाई कैसे कैसे फार्मूले, तो बहुत सारे आगे, सारे उस एक में ही क्या हो जाएंगे, कवर हो जाएंगे। तो देखिए बेटा अब नेक्स्ट है अपने पास, उससे पहले मैं थोड़ा सा बता दूं आपको इंटीग्रेशन। देखिए अकेले साइन एक्स का पता है, अकेले कोस एक्स का पता है, अकेले टेन एक्स की बात करें, अकेले कोट एक्स की बात करें, अकेले सीकेंट एक्स की बात करें, अकेले कोसिकेंट एक्स की बात करें, ठीक है, छह फार्मूले हैं। अब सिंगल पावर में तो पता होना चाहिए ना सबका क्या क्या होगा। साइन का इंटीग्रेशन बेटा cos x plus c, integration होने के बाद सी आ गया तो माइनस कोस एक्स का integration sine x plus c, tan x का टेन क्या सोचना था बेटा, tan sine by cos, sine by cos, नीचे वाली टर्म का ऊपर डेरिवेटिव, क्योंकि वन बाई एक्स का हमें पता है लॉग एक्स होता है ना, उसी तरह साइन बाय कोस, नीचे कोस, टेन को याद रखना माइंड में, साइन बाय कोस, कोस आ गया लॉग ऑफ कोस। और एक बात और बेटा, सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये, अकेले अकेले में साइन का कोस, कोस का साइन, इसके अलावा कोई भी अदर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो मिलता है जो चार में से होगा, लॉगरिथमिक तो हर किसी में आएगा। लॉगरिथमिक तो बेटा बगैर सोचे लिख दो आप, लॉगरिथमिक आएगा, इसमें भी लॉगरिथमिक आएगा, इसमें भी लॉगरिथमिक आएगा, पजल तो होना ही नहीं। देख लिया साइन कोस का तो डायरेक्ट हो गया, इसके अलावा कोई होगा लॉगरिथमिक तो सबसे पहले आएगा। टेन साइन बाय कोस, नीचे कोस है तो log cos, cot cos by sine, cos by sine, नीचे वाली टर्म का ऊपर डेरिवेटिव होता है, साइन का डेरिवेटिव क्या हो गया कोस, वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन पता ना लॉग एक्स होता है, क्यों होता है, हमने अपने फायदे के लिए उस बात को थोड़ा सा घुमा के थोड़ा सा रोटेट करके अपने लिए यूज कर लिया, वन बाई एक्स का लॉग एक्स, ठीक है। इसी तरह नीचे वाले का जब भी ऊपर डेरिवेटिव होता है तब लॉग आता है, तो कोस बाय साइन है, इसमें लॉग साइन एक्स प्लस के सी। सीकेंट हमने पिछले लेक्चर में एक क्वेश्चन को पुट किया था, वहां पे आया था किसी का सीकेंट, सीकेंट सीकेंट, इसका नाम ही लिखना सीकेंट, लेकिन यहाँ पे सोचना secant x plus tan x, cosecant का log of cosecant x minus cot x, ठीक है। ये कोसिकेंट एक्स का भी इसी तरह है। अगर मैं कोसिकेंट एक्स के इंटीग्रेशन की बात करूं, अकेला तो होगा नहीं, इसमें मैं दोनों तरफ cosecant x minus cot x, numerator और डिनोमिनेटर को डिवाइड कर देता हूं, फिर ही ये फार्मूला बनाया जाता है स्पेशल यहाँ पर। तो इस टर्म को पुट करेंगे कोसिकेंट माइनस कोट को टी, और ऊपर वाला ये रिजल्ट इसका आ जाएगा। अगर मैं cosecant x minus cot x को बेटा क्या पुट करूं टी, कोसिकेंट एक्स का derivative cosecant x cot x minus का माइनस के कोट एक्स का प्लस के कोसिकेंट स्क्वायर एक्स, क्या कॉमन आ जाएगा बताइए बेटा, शाबाश, और डी एक्स साथ में आएगा ना, कोसिकेंट एक्स कॉमन ले लिया मैंने, ये कोसिकेंट एक्स पहले लिख देता हूँ, प्लस का है, और ये माइनस का कोट एक्स। तो देखिए आप बच्चे क्या लिखूंगा इसकी जगह से, आप बस बताइए। Cosecant x cosecant minus cot, cosecant x cosecant minus cot, ऊपर ये सारी सामग्री पूरे की पूरी मिल गई। हम इसको हटा कर क्या लिख देंगे, डी टी, और बेटा इसको मैंने क्या बोला है, टी, और वन बाई टी का इंटीग्रेशन लॉग ऑफ टी, और टी मैंने किसको बोला था, कोसिकेंट माइनस कोट को, आ गया ना कोसिकेंट माइनस कोट। दो के अकेले अकेले, लेकिन लॉगरिथमिक वाले हैं ना जो ये, इनके पास दो दो फार्मूले हैं। कोस का उल्टा सीकेंट होता है, इसका एक log of secant x plus c भी होता है, इसका एक लॉग ऑफ साइन का उल्टा कोसिकेंट होता है, कोसिकेंट एक्स प्लस सी भी होता है, और सी आ गया तो बेटा माइनस, ठीक है। कोई कह देंगे यहाँ पे सी आया आपने माइनस नहीं बताया, अरे भाई एक सी के नाम का एक माइनस, कितने सी आ गए, दो सी, तो दोनों माइनस माइनस क्या हो गए, प्लस। कोसिकेंट माइनस कोट में माइनस नहीं आएगा। बस हमने अपने आप की एक बात और यहाँ पे ट्रिक बना के यूज कर ली कि जिनका नाम सी से स्टार्ट होता माइनस आता है, लेकिन कोसिकेंट कोट में दोनों ही सी है तो दोनों के नाम का एक एक माइनस आएगा, और माइनस माइनस बेटा क्या हो जाएगा, प्लस में, तो इसके साथ कोई माइनस का सिंबल नहीं आएगा। इनके भी दो दो फार्मूले हैं, secant x plus tan x का भी, ठीक है, सीकेंट प्लस टेन से भी काम चल जाएगा। और दूसरा अगर आप बच्चों ने या तो बुक में देख लेना वहाँ मिल जाएगा, अगर मैं बताने की बात करूँ तो बहुत ईजी सा है, थोड़ा सा टाइम लगेगा बस। तो देखिए अभी बता ही देते हैं, क्योंकि क्यों मन में आपके कन्फ्यूजन रखा बेटा, साथ के साथ ये बात भी तो सोल्व हो जाए, दो चार मिनट में आपका भी कुछ फर्क नहीं पड़ता और मेरा भी कुछ फर्क नहीं पड़ता। तो, तो सुनिए ध्यान से, secant x plus tan x है, मैं लॉगरिथमिक को छोड़ देता हूँ एक बार। इसका दूसरा फार्मूला क्या है, सीकेंट को वन बाई कोस लिखते हैं, टेन को साइन बाई कोस लिखते हैं, ठीक है, दोनों का एलसीएम बेटा कोस एक्स आ गया, वन प्लस का साइन एक्स आ गया। वन प्लस साइन का कोई फार्मूला होता नहीं है, साइन का कोस बनाते हैं ऐसे, वन माइनस इसको cos pi by two plus x से बना लेते हैं, क्योंकि वहां पे पाई बाई टू माइनस से बना सकते हैं और प्लस से भी। क्यों, कोस नब्बे प्लस थीटा माइनस का साइन होगा और माइनस यहां पर अप्लाई कर दिया मैंने तो प्लस का ही हो गया। अरे cos ninety pi by two plus x है, माइनस का कोस आएगा, इसका रिजल्ट माइनस का कोस आएगा, सेकंड क्वाड्रेंट में है, माइनस ये प्लस हो गया, ठीक है। डिवाइड बाय कोस एक्स का sine pi by two plus के एक्स, ऊपर वन माइनस कोस का फार्मूला क्या होता था, टू साइन स्क्वायर, यही होता ना बेटा, two sine square pi by four plus x by two, और साइन एक्स का formula two sine theta by two pi by four plus x by two, और cos pi by four plus x by two. जब ये चेंज करने की बात होती है ना बेटा, दोनों को चेंज करते हैं। अगर इसका एंगल अलग और इसका एंगल अलग, फिर कैंसिल कैसे करेंगे? जब दोनों का सेम चलेगा तभी कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है। एक साइन से एक साइन गया, टू से टू गया, साइन बाय कोस टेन। तो दूसरा इसका इंटीग्रेशन है बेटा log of tan pi by four plus के एक्स बाई टू, और इसका है पाई बाई फोर माइनस के एक्स बाई टू, ठीक। ओनली इसका है दूसरा log of tan x by two, इसका दूसरा ये कैसे आया, cosecant one by sine x, cot x cos by sine x, ठीक है। इसमें डायरेक्ट ही हो गया ना ऊपर वन माइनस कोस एक्स और sine x. One minus cos x का फार्मूला बेटा two sine square x by two और साइन का two sine x by two cos x by two. Two से टू गया, एक साइन से साइन गया, sine by cos tan x by two, इसलिए इसमें टेन एक्स बाई टू आ जाता है। तो लॉगरिथमिक किसके साथ आएगा, चार टर्मों के साथ आएगा, जिनके साथ लॉगरिथमिक आएगा उसके दो दो फार्मूले हैं, दोनों याद कर लेने बेटा। आशा करता हूं आपकी ये बात समझ में आ गई होगी, ठीक है ना, कैसे हमारे पास ये फार्मूले बने हैं। नेक्स्ट देखिए बेटा क्वेश्चन की तरफ बढ़े, ये फार्मूले आगे वाले क्वेश्चनों में भी आएंगे, आगे की एक्सरसाइजों में भी काम आएंगे। ये बेटा सबके याद होने चाहिए, पानी के बहाव की तरह आपके ये सब याद होने चाहिए। किसी डायरेक्शन में जा रहे हो लेकिन ये बातें सब याद होनी चाहिए। साइन का कोस, कोस का साइन, उसके अलावा जितने भी चार है लॉगरिथमिक आएगा और लॉगरिथमिक आता तो उनमें दो दो होते हैं। एक कोस है, कोस का उल्टा सीकेंट, कोस किसके डिवाइड में आता है, टेन के, ठीक है। एक अपने पास कोट, कोट क्या होता है, कोस बाय साइन, साइन है तो बेटा लॉग ऑफ साइन, साइन का उल्टा कोसिकेंट, सी आ गया तो माइनस सीकेंट, लॉग आएगा सीकेंट, नाम ही क्या है सीकेंट, बार बार देखिए परिवर्तित कीजिए, secant, secant plus tan, cosecant cosecot, cosecant minus cot. जब भी प्लस का है यहाँ पर किसका जिक्र है बेटा, प्लस का, तो ये याद रख लेना pi by two plus x by two angle आएगा, प्लस से प्लस याद रख लेना, ठीक है, प्लस से प्लस याद रख लेना, और माइनस वाले में बस ये सीधे हो जाएगा टेन एक्स बाई टू, ठीक है। बड़े क्वेश्चनों की तरफ थोड़ा सा ये समझाना जरूरी था, मैंने पहले भी बताए हुए हैं, लेकिन एक बार और क्वेश्चन में पहुंचे तो बार बार ये रिवाइज होंगे तो आपके बेटा मजबूती मिलेगी। क्वेश्चन देखिए, वन प्लस के टेन एक्स, वन माइनस के टेन एक्स, वन प्लस के टेन एक्स, वन माइनस के टेन एक्स, इंटीग्रेशन करें इसका डी एक्स। अब इंटीग्रेशन डिवाइड आ गया पुट करने का, अपने आप में बेटा एक फार्मूला है ट्रिग्नोमेट्रिक का, ध्यान से देखिए, tan pi by four minus x, ठीक है, प्लस है तो प्लस, ऊपर प्लस है ना, one plus tan x one minus tan x. Tan का इंटीग्रेशन देखिए क्या रहा, ये रहा minus log of cos pi by four plus x, आ गया आंसर। ठीक है, अगर मैं बगैर देखिए बता देता ये अच्छा है फार्मूले याद कर लेना, थोड़ा थोड़ा मैंने ड्राइव किया तो आप समझ गए होगे बेटा टेन का log of cos pi by four plus x कैसे आया, वन बाई एक्स की प्रवृत्ति से ये बदला है। अगला है cos x minus sine x. अगला बेटा ये क्वेश्चन कई जगह आएगा, अगले में भी आएगा बेटा, जो ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा। कोस एक्स माइनस के sine x divide by one plus के sine two x, cos x minus sine x divide by one plus के साइन टू एक्स। देखो बेटा क्या करेंगे हम, इसका एंगल x, इसका एंगल x, इसका टू एक्स। सबसे पहले तो एंगल एक जैसे होने चाहिए, ऐसा सोचना पड़ेगा कि इन जैसे एंगल या तो ये बन जाए या इस जैसे ये बन जाए। जब तक एंगल सेम नहीं होंगे, इनके गुण नहीं मिलेंगे बेटा, एक दूसरे से कैंसिल नहीं होंगे। ठीक है, तो अब टू एक्स का कैसे बना दे, मैंने एक दिन बताया था जब भी साइन है उसके पास कोई भी टर्म है, वन है जो पल, यहाँ पे प्लस हो चाहे माइनस हो, तो बेटा इसका एंगल तो हम ऑफ करेंगे। इसके लिए क्या लिख देंगे, बताया था, क्या लिखेंगे बताओ, साइन टू एक्स का formula two sine x cos x. कोई ये कह देता साइन का कोस बना लो, वन प्लस कोस का फार्मूला बन जाता, बन जाता, बिल्कुल सही बात है बेटा आपकी, लेकिन ऊपर जो ये वेरिएबल बैठा इसका समाधान भी तो करना जरूरी है। अकेली टर्म होती तो बहुत सारे तरीके हमारे पास, अकेला आदमी तो कहीं जा सकता है। आप अकेले कहीं घूमने गए हो, जी मैं आया किसी तरफ निकल लो, किसी गली से निकल लो, कोई दिक्कत नहीं। परिवार साथ में तो बहुत कुछ सोच के चलना पड़ता है ना। उसी तरह डिवाइड में टर्म है, न्यूमरेटर में टर्म है, बहुत कुछ सोच के चलना पड़ता है। ऐसे थोड़े कि हम फ्री माइंड है किधर ही घुस जाएं। लेकिन अब पाबंदियां बहुत सारी है, इनकी भी चिंता है, परिवार के जो और है उनके बारे में भी सोच के चलना है। आइए बात समझ में, वैसे ही इंटीग्रेशन को समझेंगे। वन की जगह बेटा sine x plus cos x square के साथ, sine square x plus cos square x, ये एक आइडेंटिटी बन गई, ए का स्क्वायर बी का स्क्वायर टू ए बी। एक बात और बता दूं, यहां पर अपोजिट साइन होगा हमेशा, ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे आएंगे। ये प्लस है तो यहां माइनस मिलेगा और यहां माइनस है तो यहां प्लस मिलेगा। ठीक है, इसका जवाब बेटा क्वेश्चन आगे अपने आप देगा। तो ऊपर आ गया cos x minus sine x divide by A का स्क्वायर बी का square plus two A B, A plus b का whole square, a plus b का होल स्क्वायर। तो हम क्या लिखेंगे, sine x plus cos x is equal to t. Sine का डेरिवेटिव कोस एक्स, कोस का माइनस के sine x, d x d t. Put करेंगे, साइन का डेरिवेटिव कोस होगा और कोस का साइन। क्यों? पावर के नीचे कोई फंक्शन बैठा है, ये एक बीमारी पड़ी थी हमने, और बेटा उसको पुट करते हैं। लास्ट में मैंने आपको एक निचोड़ बताया बेटा, अगर हमें हमारे अंदर ये एबिलिटी आ जाती है किसका कौन डेरिवेटिव है, तो क्वेश्चन सोल्व हो जाता है। ठीक है, sine x plus cos x को टी पुट करेंगे, ऊपर डी टी आ जाएगा, तो ऊपर डी टी आ गया बेटा, और sine x plus cos x t, t का होल स्क्वायर, और इस टी को क्या लिखें, माइनस का टू, और पावर में एक ऐड कर देंगे, minus two plus one, minus two plus one और प्लस का c, minus one by t plus c, ये हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो मेरे पास ये क्वेश्चन भी बेटा सोल्व हो गया। ऐसे क्वेश्चन कल जो आगे के क्वेश्चन करेंगे उनमें इस तरह के क्वेश्चन आएंगे जो हमारे पास नेक्स्ट लेक्चर होगा। ठीक है, और बेटा कमेंट करना आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे, हैप्पी तीज है आप सभी को, देखते हैं कितने बच्चे विश करते हैं या नहीं करते, बस पढ़ते ही है या कमेंट वगैरह के ऊपर भी ध्यान देते हैं। तो देखिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है root ten x, root ten x divide by sine x cos x d x, root ten x divide by sine x cos x. बीमारी पहचानिए इस क्वेश्चन की, क्या बीमारी है इसमें। बीमारी बताया था भाई ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म है तो एंगल देखेंगे, एंगल तो सबका ठीक ठाक है, एंगल तो ठीक है। सबसे पहले डॉक्टर यही देखता, बीपी देखो भाई इसका कोई बीमारी है नहीं। आपने भी ऐसे ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म देखते ही क्या देखना, एंगल देखना, सबका ठीक है। फिर देखो भाई इसके और कोई दिक्कत तो नहीं, इसके और दिक्कत क्या है, एक ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म पावर के नीचे आ गई, रूट, इस रूट के नीचे बेटा क्या है, टेन है, टेन एक्स आ गया। तो हमें बोला भाई तेरे को तो पुट करना पड़ेगा, तुम तो बीमारीग्रस्त है, एडमिट करना पड़ेगा, पुट करने के जैसे समझेंगे। फिर ये बोला पुट करोगे तो आपको क्या मिलेगा, टेन की जगह सीकेंट स्क्वायर मिलेगा। क्वेश्चन में सीकेंट स्क्वायर है ही नहीं बेटा। कई बार हमारे पास पैसे ना हो, आगे की बात सोचें भाई हम ये खरीदें ये खरीदें, तो कुछ ना कुछ तो एस्टिमेट लगाना पड़ेगा, इतने उधार उससे ले लेंगे, इतने उससे ले लेंगे और हमारा काम चल जाएगा। तो ऐसे ही क्वेश्चन में हम क्या बात सोचें कि मेरे पास सीकेंट स्क्वायर आ जाए। एक कोस है, इस कोस का तो बेटा सीकेंट बन जाएगा, सीकेंट एक्स बन जाएगा। एक और चाहिए, और चाहिए तो मल्टीप्लाई कर लिया हमने इसको, सीकेंट एक्स को इससे भी और सीकेंट एक्स को यहाँ पर भी, स्क्वायर चाहिए था, और ये secant x one by cos x हो जाएगा बेटा, इसके डिवाइड में आ जाएगा ना। तो देखिए रूट में tan x sine by cos tan x sine by cos ये सीकेंट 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 स्क्वायर। अच्छा बेटा ये तो पता होगा गेम जैसे जैसे खेलते जाते हैं लेवल थोड़ा सा बढ़ता जाता है, तो थोड़े से सोचने की अब शक्ति आपके अंदर भी आ जानी चाहिए। किसको पुट करूं, क्या डेरिवेटिव चाहिए, डेरिवेटिव नहीं है तो क्या लेके आए, कैसे वो बनाएं, इन्हीं सब बातों के ऊपर सारे का सारा इंटीग्रेशन चलेगा। अगर जिसमें ये एबिलिटी आ गई बेटा उसके कोई दिक्कत नहीं है। तो इससे ये कैंसिल किया तो रूट टेन एक्स आ गया, one by root tan x secant square x. Tan x को बेटा क्या पुट करेंगे, टी, टेन का derivative secant square x d x d t, ऊपर वाली सारी सामग्री है जो वो किस में चली जाएगी, डी टी के लिए खर्च कर दी जाएगी, और डिवाइड में रूट टी रह गया बेटा। रूट टी वाले तो ये तो फर्स्ट एक्सरसाइज में आए थे, छुटके छुटके क्वेश्चन हो गए ना, कच्ची पहली जैसे हो गए। अब तो अब तो कुछ बचा ही नहीं क्वेश्चन में। रूट टी टी की पावर माइनस वन बाई टू एक जोड़ देंगे और उसी से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें, थोड़ी सी जगह की कमी है आज क्योंकि आपके सामने फार्मूले भी तो है, फार्मूलों के हिसाब से बार बार आप याद करते रहिए बेटा। तो देखिए आगे क्वेश्चन, रूट टेन एक्स वाला हो गया, एक ये आ गया बेटा। इसमें मैं यही बता देता हूँ, क्वेश्चन थोड़ा सा है ये, three tan square x plus two secant square x tan cube x plus two tan x plus nine square. बहुत बड़ा क्वेश्चन लग रहा हमें ये, लेकिन इस क्वेश्चन में पावर के नीचे कितना बड़ा फंक्शन दे रखा है और हमेशा डिवाइड की टर्म है तो हमारा ज़्यादातर दिमाग ध्यान इसी की तरफ जाना चाहिए कि हम डिवाइड वाले को पुट करेंगे, क्योंकि जो ऊपर डेरिवेटिव आता है वो तो पुटिंग में चला जाता है। तो बेटा इसमें tan cube x three two tan x plus nine, इस वाली टर्म को आप क्या पुट कर देना, टी पावर के जो नीचे है। जब आप उसका डेरिवेटिव करोगे उसमें से कुछ कॉमन आएगा, ऊपर वो डी टी की टर्म होगी, ठीक है। नीचे वाली टर्म को बेटा टी पुट करेंगे और ऊपर आपका क्या बनेगा, डी टी बनेगा। तो आप ये क्वेश्चन कर लोगे ना अपने आप। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा हमारे पास, ये अगले क्वेश्चन के तीन पार्ट लिए हमने, one by sine x cos x, एक क्वेश्चन ऐसा है, एक वन प्लस के sine x divide by sine x cos x है, और एक ही क्वेश्चन और है बेटा थ्री Three sine x minus four sine cube x, तीन क्वेश्चन है वो मैंने नहीं लिखे थे इसके, ये दोनों वाले अभी भी नहीं, बस इसके साथ को रिलेट करवा दूंगा इनको। One by sine x plus cos x, sine का उल्टा कोसिकेंट हो जाता है और कोस का उल्टा सीकेंट, सीकेंट इंटू कोसिकेंट का तो कोई फार्मूला नहीं है। ऐसे क्वेश्चन में बेटा साइन कोस की एक टर्म हो, रेसिप्रोकल करना इजी है। प्लस में होते तो नहीं बना पाते कुछ, प्रोडक्ट में है। अब साइन कोस की प्रोडक्ट का कोई फार्मूला है, है हमारे पास। अगर मैं टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड करता हूँ करता हूँ तो क्या होगा, साइन टू एक्स। क्या होगा बेटा, sine two x. Two sine x cos x क्या हो जाएगा, साइन टू एक्स हो जाएगा ना, और टू एक ही टर्म आ गई, एक ही टर्म का रेसिप्रोकल कर दो, साइन का कोसिकेंट टू एक्स हो गया टू। कोसिकेंट का इंटीग्रेशन देखिए कहां पर है, ये रहा कोसिकेंट का इंटीग्रेशन बेटा log of cosecant x cosecant two minus cot, और एंगल कितना बेटा इसका टू एक्स, तो डिवाइड में क्या आएगा टू और प्लस में क्या आएगा सी आ गया। ये क्वेश्चन था बस, दो टर्म थी अलग अलग कर दी। इसमें देखिए क्या करोगे आप, एक टर्म तो इसी के साथ आ जाएगी और प्लस में एक साइन एक्स के साथ अलग से डिवाइड कर देंगे, sine x plus cos x, ठीक है, ये इन टू में है, एक साइन से तो साइन यहीं कट गया ना, यहीं पर कैंसिल हो गया, इन टू में है ये साइन इंटू कोस, एक साइन से तो साइन कट कैंसिल हो गया बेटा, वन बाय कोस बचा, वन बाय कोस का सीकेंट हो जाएगा और सीकेंट के पास हमारे पास डायरेक्ट है। और जो ये one by sine x cos x है, ये क्वेश्चन अभी हमने सोल्व किया है। एक क्वेश्चन ये three sine x minus four sine cube x, ये किसका फार्मूला बेटा, साइन थ्री एक्स का, और साइन थ्री एक्स का डायरेक्ट अपोजिट क्या हो जाएगा, कोसिकेंट थ्री एक्स, और कोसिकेंट थ्री एक्स का बेटा इंटीग्रेशन है। तो आपके पास इसके जैसे तीन पार्ट थे वो मैंने नहीं लिखे, और पार्ट लिखे one by tan square x, one by tan square x, one plus tan square x divide by one minus के tan square x, one plus के tangent square x, one minus के tan square x integration d x के साथ। इसमें देखिए one plus tan square, one minus tan square, फार्मूले होते हैं, टू टेन एक्स का फार्मूला है, टू साइन एक्स का है, सॉरी टेन टू एक्स का फार्मूला है ट्रिग्नोमेट्रिक में, साइन टू एक्स का है, कोस टू एक्स का, तीन फार्मूले होते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक की टर्म है ना। इसका फार्मूला बेटा two tan x one minus के टेन स्क्वायर एक्स, साइन में क्या बताया था, ऊपर वाला हिस्सा काम आता है और कोस में नीचे वाला हिस्सा काम आता है, और दोनों को किससे डिवाइड कर देते हैं, one plus tan square x से, one plus tan square x से, ठीक है। क्या ऐसा कोई फार्मूला है उनमें से?
कोई भी नहीं है, इसमें उल्टा हो गया, ऊपर माइनस आना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, ये गलत बैठा है, इसको डिवाइड में भेज दो इस नीचे वाले के, one minus tan square x, one plus tan square x, बेटा क्या हो जाएगा ये बताइए, one minus tan square x, one plus tan square x, sine या cos, cos two x, one by cos two x क्या हो जाएगा देखिए, सीकेंट टू एक्स, और सीकेंट टू एक्स का इंटीग्रेशन बेटा लॉग ऑफ सीकेंट, वही फॉर्मेट वही ट्यूनिंग बनानी, secant secant two x plus tangent two x by में एंगल का डेरिवेटिव टू है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा टू और प्लस में सी हमारा आंसर आ। ये भी दे सकता है, वो देख लेना दोनों में से आंसर कौन सा है, ये आंसर भी सही है और बेटा ये आंसर भी आपका सही है। हमारे पास एक क्वेश्चन और रह गया, क्वेश्चन क्या है, रूट में है। अब रूट में कोई टर्म है वो कांस्टेंट होनी चाहिए, क्योंकि पावर के नीचे कोई टर्म है अपने आप में वो क्या होनी चाहिए, कांस्टेंट होनी चाहिए। जैसे हमारे पास रूट में वन प्लस का two tan x secant x two tan square x, multiply कर दिया बेटा मैंने इसको, टू टेन एक्स की सीकेंट के साथ भी और टू टेन एक्स की टेन के साथ भी। ऐसा ही क्वेश्चन था ये, अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा तो मैं देख लेता हूँ एक बार। वन प्लस के टू टेन एक्स और एक आपके पास क्या है, ठीक है, शोर है ना आपको, हमारे पास रूट में है ये, अब किस में है बेटा, रूट में। तो अब हम क्या करें कि ये रूट हट जाए, ये इस टर्म को मैं पुट भी नहीं कर सकता, क्यों नहीं कर सकता बताइए, पुट करूंगा तो बाहर कोई ना कोई तो टर्म होनी चाहिए, क्योंकि यही बात है ना, मैंने बताया नहीं था, आप जहां पर घूमने जा रहे हो, अकेले जा रहे हो तो फ्री माइंड हो, किसी परिवार के साथ जा रहे हो तो आपके पास, आपके साथ पाबंदियां बहुत सारी है। उसी तरह क्वेश्चन देखकर हमें पता करना पड़ेगा बेटा इसमें एक ही टर्म है बस, पुट करें तो कुछ है ही नहीं बाहर, तो ये कैसे चले, किस रूट को ब्रेक कर दे, रूट को कौन ब्रेक कर सकता है, स्क्वायर ब्रेक कर सकता है। स्क्वायर कैसे बनाए, टर्मों से बनाना पड़ेगा। अब जैसे देखा आपने two tan x secant x two a b जैसा है लेकिन वन है, वन की जगह sine square plus cos square भी रख सकते हैं, लेकिन बेटा यहाँ पे किसका जिक्र चल रहा है, किन के खानदान का जिक्र है, टेन और सीकेंट का। तो इस वन की जगह मैं secant square x minus tan square x रख सकता हूँ, प्लस के two tan x secant x और प्लस के टू टेन स्क्वायर एक्स। क्या होगा आगे, माइनस का टेन स्क्वायर एक्स है वो प्लस का है तो इसमें से गया तो एक टेन स्क्वायर रह गया। और देखिए बेटा आइडेंटिटी होगी, ए का स्क्वायर बी का square plus two a b, क्या लिखा जाएगा, a plus b secant x plus tan x का होल स्क्वायर, स्क्वायर से रूट कैंसल, तो आपके पास सीकेंट एक्स और प्लस क्या बचा, टेन एक्स। सीकेंट एक्स और प्लस क्या बचा, टेन एक्स। सीकेंट का भी इंटीग्रेशन आता है और टेन का भी इंटीग्रेशन आता है। इसी क्वेश्चन के साथ बेटा आज का लेक्चर कंप्लीट होता है। लेक्चर वीडियो अच्छी लगी हो तो बेटा लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब के लिए थोड़ी सी और मेहनत कीजिए। और मिलते हैं बेटा नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट वीडियो में। उसमें आपका ये जो 9.2 है ये कंप्लीट हो जाएगी। फिर हम 9.3 की तरफ बढ़ेंगे, उसमें सारे के सारी ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म है, हमारा एक ही लेक्चर बनेगा और वो एक्सरसाइज भी आपकी कंप्लीट हो जाएगी। फिर 9.4, 9.5, 9.6 तीनों एक जैसी है, ठीक है, तो वो एक साथ कवर करेंगे। तो बेटा मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बेटा बाय बाय, ओके।